Hi everyone, this is Prem welcoming you to Educational Hix. So कैसे हो यार आप सब, मजा मच हूँ। चलो आज के इस वीडियो की बात करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 9th के इंग्लिश लिटरेचर का जो मेन बुक है बीहाइव का। बीहाइव बुक का चैप्टर नंबर 3 the little girl, एक छोटी सी बच्ची। मैं ये आसमान वाले चांद के बारे में बात कर
Every single day, I'm gonna make something great.
कि अर्थ का एक्सिस कहाँ होता है, ऑर्बिटल प्लेन कहाँ होता है।
That's my way.
चलो एक एक
Every single day.
इस चैप्टर के पहले चैप्टर नंबर 1 एंड 2 हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है अपने चैनल पर। अगर अभी तक आपने उन दोनों चैप्टर्स की वीडियो नहीं देखी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, वहां पर उन दोनों वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। लिंक पर क्लिक करो और वीडियो को जरूर देखो यार। चलो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। इस चैप्टर को लिखने वाला जो राइटर है उसका नाम है कैथरीन मैन्सफील्ड। कैथरीन मैन्सफील्ड। तो चैप्टर के राइटर का नाम याद रखना क्या है, कैथरीन मैन्सफील्ड। चलो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। बिफोर यू रीड, आपको पढ़ने से पहले क्या जान लेना चाहिए। Do you feel you know your parents better now than when you were much younger? आपसे यहां पर एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या अब आप अपने पेरेंट्स को अच्छे से समझते हो, या जब आप छोटे बच्चे थे, जब आप काफी छोटे थे तब आप अपने पेरेंट्स को अच्छे से समझते थे? ऑब्वियस सी बात है भाई, हम सब छोटे थे तो हम खिलौनों के लिए रो दिया करते थे, चॉकलेट्स के लिए रो दिया करते थे। हम बड़े हो गए हैं, अब हम अपने पेरेंट्स को समझते हैं। अब हम जानते हैं कि अगर हमारे पेरेंट्स हमें कुछ नहीं दिला रहे हैं तो हो सकता है कि शायद उनके पास पैसे ना हो। ठीक है, perhaps you now understand the reasons for some of their actions that used to upset you earlier. शायद, परहैप्स का मतलब होता है शायद। अब आप बड़े हो चुके हो, अब आप शायद समझ पा रहे होगे कि आपके पेरेंट्स जितने भी कड़े कदम आपके खिलाफ उठाते थे, जिससे आपको गुस्सा आता था, शायद उनके पीछे भी कुछ ना कुछ कारण रहा होगा। जैसे हम सब बचपन में मिट्टी खाते थे, हमें तब पता नहीं था कि मिट्टी खाने से हम बीमार पड़ सकते हैं, लेकिन पेरेंट्स को पता होता था, इसलिए वो हमें डांट देते थे। हमें लगता था यार मिट्टी इतनी अच्छी लगती है, पेरेंट्स हमें खाने नहीं देते हैं। लेकिन अब हम बड़े हो गए, अब हम समझ सकते हैं कि मिट्टी खाने से हमारी बॉडी बीमार पड़ सकती है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं जितने भी एक्शंस, जितना कुछ भी हमारे पेरेंट्स करते हैं, चाहे हम उससे गुस्सा हो, चाहे हम उससे खुश रहें, वो इसलिए करते हैं क्योंकि वो हमसे प्यार करते हैं। That is because of the love. ठीक है, तो ये पूरा चैप्टर प्यार के बारे में है कि एक छोटी बच्ची जो अपने पापा से बिल्कुल प्यार नहीं करती, वो बाद में बड़ी होने के बाद कैसे अपने पापा को समझने लगती है। This story about a little girl. इस लड़की का नाम है केजिया। ये पूरी कहानी एक छोटी सी बच्ची के बारे में है जिसका नाम है केजिया। केजिया का जो फीलिंग्स थी, केजिया अपने पापा से बहुत ज्यादा डरती थी शुरुआत में, जब वो छोटी थी तो अपने पापा से बहुत डरती थी।
धीरे धीरे वो अपने पापा को समझने लगती है, वो ये समझने लगती है कि उसके पापा उसे क्यों डांटते थे। Will probably find an echo in every home. और ये जो घटना केजिया के साथ घटी है ना, ये लगभग हर घर में होता है। सभी बच्चा शुरुआत में अपने पेरेंट्स से डरता है और धीरे धीरे वो अपने माता पिता को समझने लगता है। वो ये समझने लगता है कि उसके पापा उसे डांट रहे हैं तो क्यों डांट रहे हैं। शायद अभी आपकी वो उम्र नहीं हुई है, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते जाओगे ना, आप अपने पापा मम्मी को अच्छे से समझने लगोगे। चलो स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को। To the little girl he was a figure to be feared and avoided. इस छोटी सी बच्ची केजिया के लिए उसके जो फादर थे, ये जो ही वर्ड यूज हुआ है ये केजिया के फादर के लिए यूज हुआ है। तो क्या कहा गया है? कहा गया है कि जो केजिया है शुरुआत में वो अपने पापा को बहुत ऐसा समझती थी जैसे बहुत खूंखार है उसके पापा। वो अपने पापा से बहुत ज्यादा डरती थी और उनसे हमेशा दूर दूर रहती थी, उन्हें अवॉइड करती थी। फिगर टू बी फियर्ड का मतलब होता है एक ऐसी छवि, एक ऐसे छवि का व्यक्ति जिससे हमेशा डरा जाए। तो केजिया के लिए केजिया के पापा ऐसे व्यक्ति थे जिससे केजिया हमेशा डरती थी और उनसे हमेशा दूर दूर रहती थी। Every morning before going to work he came into her room and gave her a casual kiss. हर सुबह जब केजिया के पापा अपने काम पर जाते थे ना, तो काम पर जाने से पहले वो केजिया के रूम में आते थे और रूम में आके वो केजिया को एक प्यारा सा किस देते थे, कैजुअल किस देते थे। हम अपने छोटे भाइयों को, बहनों को, पापा को, मम्मी को कैजुअल किस करते हैं और वो जो ऊपर लेवल वाली किस होती है वो किसको करते हैं, मुझसे ज्यादा जानते हो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। To which she responded with good bye father. अब केजिया के पापा उसे किस करते थे तो केजिया भी कुछ ना कुछ कह देती थी। वो कहती थी बाय पापा, अच्छे से जाइएगा, तो वो अपने पापा को गुड बाय कह देती थी। And oh there was a glad sense of relief when she heard the noise of the carriage growing fainter and fainter down the long road. और उसके पापा जैसे ही निकलते थे ना घर से, तो केजिया को बड़ी खुशी होती थी। केजिया एकदम खुशी के मारे झूमने लगती थी। कब झूमने लगती थी? जब वो ये सुनती थी कि उसके पापा की जो गाड़ी है, कैरेज का मतलब क्या होता है? कैरेज का मतलब तो वैसे होता है घोड़ा गाड़ी, लेकिन आपने देखा होगा हॉलीवुड मूवीज में कुछ ऐसी गाड़ी होती है जिससे सामान भी ढो सकते हैं, सामान भी ले जाया और ले आया जा सकता है और उसमें इंसान भी बैठ सकता है। तो उसके पापा की भी कुछ ऐसी गाड़ी थी, ठीक है। तो जब केजिया सुनती थी कि उसके पापा की जो गाड़ी है उसकी आवाज धीरे धीरे धुंधली हो रही है, गाड़ी जैसे जैसे घर से दूर जाती थी ना तो उसकी आवाज स्लो होती जाती थी, और ये सुनकर केजिया को बड़ी संतुष्टि होती थी, उसे बड़ी खुशी होती थी कि thank God पापा गए, ठीक है। एंड द इवनिंग, लेकिन इसकी ये जो खुशी थी ये केवल शाम तक रहती थी। जब उसके पापा ऑफिस जाते थे और ऑफिस से जब आते थे फिर से वो अपने पापा से डरने लगती थी। शाम को जब उसके पापा घर वापस आते थे ना तो केजिया सीढ़ियों के पास खड़ी रहती थी and heard his loud voice in the hall, और सीढ़ियों से खड़ी होकर वो हॉल से आ रहे अपने पापा के कड़े आवाजों को सुन रही होती है, जो पापा की कड़क आवाज होती है। पापा क्या कह रहे होते हैं? उसके पापा चिल्ला रहे होते हैं कि bring my tea into the drawing room, मेरी चाय ले आओ ड्राइंग रूम में। Hasn't the paper come yet, क्या अभी तक पेपर नहीं आया, क्या मेरा अखबार नहीं दिख रहा मुझे, कहाँ है पेपर अभी तक? फिर वो कहते थे कि माँ थोड़ा बाहर जाओ और मेरा पेपर तो ले आओ। मेरे भाई केजिया के पापा अपनी माँ को, मतलब केजिया के दादी माँ को माँ कहते थे, ठीक है। And bring me my slippers, Kezia के फादर कहते थे कि माँ बाहर जाओ और पेपर लेके आओ, और आते टाइम देखना मेरा स्लीपर, मेरे चप्पल भी लेते आना। तो ये सारी आवाजें केजिया सीढ़ियों से खड़ी होकर रोज सुनती थी जब उसके पापा ऑफिस से आते थे। ये सब रोज की कहानी है, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या होता था, जब उसके पापा ड्राइंग रूम में पेपर पढ़ रहे होते थे तभी केजिया की माँ, mother would call to her, Kezia की माँ केजिया को बुलाती थी, कहती थी Kezia if you are a good girl you can come down and take off father boot. Kezia की माँ कहती थी कि केजिया अगर तुम एक अच्छी बच्ची हो, अगर एक तुम गुड गर्ल हो ना, तो तुम नीचे आओगी सीढ़ियों से और पापा के जूतों को उतारोगी। जैसे ही केजिया सुनती थी ना, slowly the girl would slip down the stairs, more slowly still across the hall and push open the drawing room door. अब जब केजिया सुनती थी कि उसकी माँ उसे बुला रही है ना, तो केजिया अनविलिंगली, स्लिप डाउन का मतलब क्या होता है कि न चाहते हुए भी आपको कहीं जाना पड़े तो आप स्लिप डाउन करके जाते हो, मतलब अनमन से जाते हो, बिना मन के जाते हो। तो केजिया का भी अपने पापा के पास जाने का मन तो नहीं होता, लेकिन धीरे धीरे वो सीढ़ियों से उतरती है। सीढ़ियों के बाद हॉल पड़ता था, हॉल में भी वो धीरे धीरे रेंगते हुए चलती है और फिर आखिरकार ड्राइंग रूम में पहुंचती है, जहां पर उसके पापा और मम्मी बैठे हुए होते हैं। वो ड्राइंग रूम का दरवाजा धक्का देकर केजिया खोलती है। उसके बाद क्या होता है, By that time he had his spectacles on. जैसे ही केजिया ड्राइंग रूम का दरवाजा खोलती थी ना, तो वो देखती थी कि अब तक उसके पापा चश्मे पहन चुके होते थे और चश्मे पहनकर वो केजिया को कुछ इस तरीके से देखते थे जिससे वो छोटी बच्ची डर जाया करती थी। ये देखो यहाँ लिखा है ना, that was terrifying to the little girl, मतलब चश्मे पहनकर जैसे ही केजिया दरवाजा खोलती थी ना, तो उसके पापा चश्मे पहनकर केजिया को ऊपर नीचे ऐसे देखते थे जैसे केजिया बिल्कुल डर जाया करती थी। अब हमारे पापा मम्मी भी हमें घूर के देखते हैं तो हम डर जाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही ये छोटी बच्ची भी डर जाया करती थी। तभी उसके पापा कहते थे, वेल केजिया, तुम आ गई केजिया, जल्दी करो, hurry up and pull off these boots, हमारे पैरों में लगे जूतों को निकालो और उन्हें ले जाकर बाहर रख दो। Have you been a good girl today? उसके पापा केजिया से कहते हैं कि आज तुम एक अच्छी बच्ची बन के रही हो कि नहीं रही हो, आज तुमने कुछ गलत काम तो नहीं किया ना।
अब इसके बदले में केजिया डरते डरते कहती है I don't know father, मुझे नहीं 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 पता पापा। अब देखो ये जो केजिया है वो रुक रुक कर बोलती थी, क्यों? क्योंकि वो अपने पापा से काफी डरती थी। अब हम जिससे डरते हैं तो हम रुक रुक के बोलते हैं ना उसके सामने। देखो हम अपने पापा मम्मी से जब छोटे होते थे, अगर हम डरते हैं उनसे तो हम बहुत रुक रुक के बोलते होंगे। हम बोलते थे, अगर मान लो पापा आपसे पूछे कि क्या तुमने ये किया, तुम बोलोगे कि नहीं पापा नहीं मैंने नहीं किया, ऐसे ऐसे, बिल्कुल ऐसे ही केजिया भी कहती थी कि I don't know father. अब देखो आगे क्या होता है, बड़ी मजेदार स्टोरी है, आगे पढ़ो। चलो आगे देखो क्या होता है कि अब उसके पापा केजिया को कॉपी करते हुए कहते हैं यू डोंट नो, तुम सचमुच कुछ नहीं जानती। If you stutter like that, अगर तुम इस तरीके से रुक रुक के बोलोगी केजिया तो तुम्हारी माँ को तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाना पड़ेगा। Mother will have to take you to the doctor. जब केजिया रुक रुक के अपने पापा के सामने बोलती थी ना, तो उसके पापा कहते थे कि केजिया अगर तुम ऐसे रुक रुक के बोलोगे ना तो तुम्हें तुम्हारी माँ को डॉक्टर के पास ले जाना पड़ेगा दिखवाने के लिए कि तुम्हें क्या हो गया है, तुम क्यों रुक रुक के बोलती हो। अब जहां तक रुक रुक के बोलने की बात है तो मैं आपको बता दूं, ये जो केजिया है ना वो दूसरों के सामने रुक रुक के नहीं बोलती थी, वो दूसरों से बड़े फर्राटेदार फ्लुएंटली बोलती थी। Had quite given it up. जब छोटी बच्ची थी, ऑब्वियस सी बात है लोग छोटे होते हैं, जब हम छोटे बच्चे थे तो हम रुक रुक के बोला करते थे, हम अटक अटक के बोला करते थे। तो बिल्कुल केजिया भी जब छोटी थी तो वो रुक रुक के बोला करती थी, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ी हुई तो वो बाकियों से तो फ्लुएंटली बात करने लगी, बाकी लोगों से वो बड़े आराम से बात कर लेती थी, लेकिन अपने पापा के सामने रुक रुक के बोलती थी, हकला के बोलती थी। क्यों? Because then she was trying so hard to say the words properly, क्योंकि अपने पापा से बोलते टाइम, अपने पापा से बात करते टाइम केजिया बहुत डरती थी और वो बहुत सोच समझ कर बोलती थी कि कहीं उसके पापा को किसी बात का बुरा ना लग जाए और उसके पापा उसे कूट दे, इसलिए केजिया अपने पापा के साथ रुक रुक कर बोलती थी। अब देखो कभी-कभी हमारे एग्जाम में ना यहीं से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि why Kezia stutter in front of his father, तो आंसर क्या होगा आपका, यहां से लेकर यहां तक, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Next paragraph was the matter. जब केजिया अपने पापा के सामने आती थी ना तो वो इतनी डरी हुई रहती थी कि केजिया के पापा केजिया को देखकर पूछते थे कि क्या बात है बेटा, what are you looking so raised about. Raised का मतलब होता है क्यों तुम इतनी चिंतित दिख रही हो, रेस्ड का मतलब होता है वरी, प्रॉब्लम में क्यों दिख रही हो तुम, तुम इतनी परेशान क्यों दिख रही हो। उसके बाद केजिया के फादर अपनी माँ से, मतलब केजिया के दादी माँ से कहते थे कि माँ, I wish you taught this child Not to appear on the brink of suicide. मैं ये समझता हूं, मैं ये जानता हूं कि मां अब तक आपने इस बच्ची को ये बता दिया होगा कि ये सुसाइड ना करे। ब्रिंक ऑफ सुसाइड मतलब जो सुसाइड करने ही वाला हो उसको हम कहते हैं on the brink of suicide. ये एक फ्रेज है। On the brink of suicide का मतलब क्या होता है? अबाउट टू कमिट सुसाइड, जो इंसान सुसाइड करने वाला होता है। अब उसके फादर केजिया को ऐसा क्यों कहते हैं? वो इसलिए कहते हैं क्योंकि केजिया बड़ी परेशान लगती थी, बड़ी नाखुश लगती थी, इसलिए उसके पापा को लगता था कि शायद केजिया कहीं सुसाइड ना कर ले। इसलिए उसके फादर दादी माँ से, केजिया के दादी माँ से कहते हैं कि माँ आपने इसे बताया है ना कि कितनी भी परेशानी हो ये सुसाइड ना करे। Here Kezia carry my tea cup back to the table carefully. उसके बाद केजिया के फादर केजिया को कहते थे ठीक है बेटा, ये जो मेरी चाय की प्याली है मैंने पी ली है, अब इस चाय की प्याली को ले जाकर बाहर टेबल पर रख दो। अब देखो केजिया इतने डरती क्यों थी अपने पापा से, वो इतना ज्यादा क्यों डरती थी अपने पापा से? क्यों डरती थी? क्योंकि जो केजिया के पापा थे ना वो बड़े भयानक से थे, बहुत बड़े शरीर वाले थे, उनकी हाथ, उनका गला बहुत बड़ा बड़ा था, और खास तौर पे तो उनका मुंह, जब वो यौन करते थे, जब वो जमाई लेते थे, हम सब जमाई लेते हैं ना, तो जमाई लेते टाइम हमारा मुंह खुल जाता है, ऐसे कहते हैं ना ओह माय गॉड थक गया, तो जो भाई हमारा मुंह खुलता है उसको कहते हैं यौन करना, जमाई लेना। तो यौन करते टाइम केजिया के पापा जब मुंह खोलते थे ना, उनका मुंह बहुत बड़ा सा, ऐसा ऐसा इतना बड़ा सा लगता था कि जब कभी भी केजिया अपने पापा के बारे में अकेले सोचती थी तो उसे लगता था कि वो किसी राक्षस के बारे में सोच रही हो। थिंकिंग अबाउट हिम, केजिया अपने पापा के बारे में जब सोचती थी अकेले में तो उसे लगता था कि जैसे वो किसी राक्षस के बारे में सोच रही हो। इतने बड़े बड़े हाथ पैर, इतना बड़ा उनका मुंह था, इसलिए तो केजिया इतना ज्यादा डरती थी अपने पापा से। आगे चलते हैं फोर्थ पैराग्राफ पर। On Sunday afternoons grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. देखो बाकी दिन मंडे ट्यूसडे वेंसडे क्या होता था वो मैंने आपको बता दिया कि सुबह उसके पापा ऑफिस जाते थे, किस करते थे, शाम को आते थे तो चिल्लाते थे पेपर कहाँ है, चप्पल कहाँ है। लेकिन संडे को तो सब घर पर रहते थे। जब भी संडे का दोपहर आता था ना, तो जो केजिया की दादी माँ है, केजिया अपने दादी माँ से काफी क्लोज, काफी प्यार करती थी और हमेशा उनके साथ रहती थी। तो जो केजिया की दादी माँ है वो जानती थी कि केजिया अपने पापा मम्मी से बहुत डरती है, इसलिए हर संडे के दोपहर को केजिया की दादी माँ केजिया को नीचे ड्राइंग रूम में भेज देती थी, जहां पर उसके पापा और मम्मी दोनों होते थे। वो इसलिए भेजती थी ताकि केजिया नीचे जाए और अपने पापा मम्मी से थोड़ी देर अच्छे से बातें कर सके। वो बातें करेगी तो शायद वो अपने पापा मम्मी से डरना बंद कर दे, डरना कम कर दे। लेकिन जब भी केजिया ड्राइंग रूम में जाती थी, जब भी केजिया अपने पापा मम्मी के पास जाती थी, तो वो देखती थी कि जो केजिया की माँ है हमेशा कुछ ना कुछ पढ़ रही होती थी। ये देखो पढ़ रही हैं, और उसके जो पापा हैं, जो केजिया के पापा हैं, वो आराम से फैल के लेटे हुए होते थे सोफा पर, और उनका जो रुमाल होता था वो हमेशा उनके चेहरे से ढका हुआ होता था, और उनका पैर, उनका पैर जो केजिया के पापा का पैर है वो एक मुलायम से तकिए के ऊपर होता था, और उसके पापा आराम से शांति से सो रहे होते हैं और खर्राटे मार रहे होते थे। स्नोरिंग का मतलब क्या होता है? खर्राटे मारना। अब केजिया बेचारी पहुंची थी अपने पापा मम्मी से बात करने के लिए, वो देखती है कि उसकी मम्मी कुछ ना कुछ पढ़ रही है, उसके पापा आराम से लेटे हुए हैं। अब केजिया इन्हें डिस्टर्ब तो कर नहीं सकती थी, डांट भी पड़ती, तो केजिया क्या करती? Kezia sat on a stool. Kezia वहीं पर ड्राइंग रूम में ही एक रखे हुए स्टूल पर बैठ जाती थी और अपने पापा को बड़ी सीरियसली, बड़ी ग्रेवली देखती थी। ग्रेवली का मतलब क्या होता है? सीरियसली, किसी को गंभीरता से देखना। तो केजिया भी वहीं स्टूल पर बैठ जाती थी और अपने पापा को तब तक देखती रहती थी जब तक उसके पापा उठ नहीं जाते थे और अंगड़ाई नहीं लेने लगते। स्ट्रेस्ड का मतलब क्या होता है? अंगड़ाई लेना। यहां पर स्ट्रेस्ड का मतलब है अपनी बॉडी को स्ट्रेच करना, अंगड़ाई लेना। जैसे हम सोने के बाद उठकर करते हैं ना, अपनी बॉडी को थोड़ा सा स्ट्रेच करते हैं, तो इसके पापा भी सो के उठते थे और अपनी बॉडी को स्ट्रेच करते थे, अंगड़ाई लेते थे। और उसके बाद वो पूछते थे कितना समय हो गया। समय पूछने के बाद उसके पापा केजिया को देखते कि भाई केजिया आज मेरे रूम में आके बैठी हुई है। अब जब भी उसके पापा केजिया को देखते तो केजिया अपने पापा को घूर रही होती है। जैसे ही उसके फादर देखते हैं कि केजिया उन्हें घूर रही है, वो कहते हैं कि you look like a little brown owl, तुम मुझे ऐसे घूरो मत केजिया, तुम घूरते हुए एक छोटे से ब्राउन कलर के उल्लू जैसी दिखती हो, इसलिए मुझे घूरा ना करो। ये कौन कहा? केजिया के फादर ने कहा। अब देखो आगे क्या हुआ। One day when she was kept indoors with a cold, एक दिन काफी ठंड पड़ रही थी और इसलिए केजिया को कहीं बाहर स्कूल नहीं भेजा गया। केजिया को घर में ही रहने को बोला गया क्योंकि बाहर काफी ठंड थी। Her grandmother told her that father's birthday was next week. अब केजिया अपने दादी से बात कर रही होती है। एक दिन क्या होता है कि काफी ठंड पड़ रही होती है तो कोई भी घर के बाहर नहीं जाता, तो केजिया की दादी माँ केजिया को बताती हैं कि भाई तुम्हारे पापा का बर्थडे आने वाला है अगले हफ्ते। और केजिया की दादी माँ कहती है कि अपने पापा को खुश करने के लिए तुम्हें क्या बनाना चाहिए, तुम्हें पिन कुशन बनाना चाहिए। पिन कुशन क्या होता है? तकिया होता है। कुशन तकिया, तकिए पर पिन लगा होता है जिसको हम पिन कुशन कहते हैं। ये अंग्रेज कुछ भी बना देते हैं। ये फिगर देख पा रहे हो आप, इसी को पिन कुशन कहते हैं। ये गिफ्ट में दिया जाता है।
तो केजिया की दादी माँ ने भी कहा कि तुम्हारे पापा का बर्थडे अगले हफ्ते आने वाला है, तुम अपने पापा को खुश करने के लिए ना उन्हें पिन कुशन बनाकर गिफ्ट कर सकती हो। और इस पिन कुशन को तुम किससे बनाओगी? From a beautiful piece of yellow silk. एक पीले कलर का मखमल का कपड़ा ले लो और उसी कपड़े से तुम एक पिन कुशन बना डालो और अपने पापा को गिफ्ट कर दो। केजिया को ये आइडिया बड़ा पसंद आता है, उसे लगता है कि शायद उसके पापा अब खुश हो जाएंगे, उसे कभी डांटेंगे वाटेंगे नहीं। तो केजिया क्या करती है, लेबोरियसली, बड़ी कड़ी मेहनत से, with a double cotton. Double cotton का मतलब यहाँ पर थ्रेड है, कॉटन का मतलब यहाँ पर कपड़ा नहीं है, यहाँ पर कॉटन का मतलब थ्रेड है, धागा है, जिस धागे से वो तकिए को सिल रही होती है। तो बड़ी मेहनत से केजिया दो धागों के मदद से क्या करती है, the little girl stitched three sides, तकिए की तीन साइड को वो सिल देती है। अब चौथे साइड को तो वो सिल नहीं सकती थी क्योंकि तकिए के अंदर कुछ भरना पड़ता है ना भाई। तो तीन साइड से सिलने के बाद वो सोचती है कि what to fill it with, इस तकिए को भरा किससे जाए अब। That was the question. अब केजिया के सामने ये बहुत बड़ा क्वेश्चन था कि तकिया तो उसने बना दिया, अब तकिए के अंदर भरा क्या जाए। केजिया की दादी माँ बाहर थी गार्डन के पास, और इसीलिए केजिया ढूंढते ढूंढते वॉन्डर करके, मतलब इधर उधर ढूंढते ढूंढते अपनी माँ के बेडरूम में पहुंचती है ताकि उसे कुछ कपड़ा मिल सके या फालतू कागज मिल सके और वो उस तकिए के अंदर भर दे। जैसे ही वो अपनी माँ के बेडरूम में पहुंचती है, ऑन the bed table, मतलब माँ के बेड के बगल में जो टेबल रखा हुआ होता है, जो छोटा सा टेबल रखा होता है ना, टेबल के ऊपर हम अलार्म क्लॉक भी रखते हैं, अपने फोन को रखते हैं, जो हमारे बेड के जस्ट बगल में रहता है उसी को हम बेड टेबल कहते हैं। तो जैसे ही केजिया अपने माँ के बेडरूम में पहुंचती है, वो देखती है कि उसके माँ के बेड के बगल में जो टेबल है ना, वहां पर बहुत सारे great many sheets of fine paper, बहुत सारे कागज के शीट पड़े हुए हैं, बहुत सारे पेपर के शीट पड़े हुए हैं और वो कागज काफी अच्छी कंडीशन में है। केजिया क्या करती है, इन कागजों को इकट्ठा करती है और उन्हें फाड़ देती है, छोटे-छोटे टुकड़े करती है और उस तकिए के कवर में भर देती है। स्टफ्ड का मतलब क्या होता है? फिल्ड, फिल्ड हर केस। केजिया ने जो गिफ्ट देने के लिए तकिए का कवर बनाया था, जिसको तीन साइड से सिल दिया था, उसने अब क्या किया, अपने माँ के बेडरूम में गई, बेड के बगल में जो टेबल था वहां पर उसने कुछ कागज के शीट्स देखे, कुछ कागज के टुकड़े देखे, उस कागज को ले आकर वो छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ती है, फाड़ती है और फिर अपने तकिए के अंदर भर देती है। भरने के बाद वो तकिए का जो चौथा सिरा भी था उसको भी सिल देती है। नाउ केजिया ने अपने पापा के लिए बर्थडे गिफ्ट रेडी कर दिया था। लेकिन अभी देखते जाओ, भूचाल आने वाला है, भूकंप आने वाला है केजिया की लाइफ में। आगे क्या हुआ, अब देखो केजिया ने अपने पापा के लिए पिन कुशन तो तैयार कर दिया।
That night there was a hue and cry in the house. जिस दिन केजिया ने अपने पापा के लिए तकिया बनाया था गिफ्ट करने के लिए, उसी रात को क्या होता है कि there was a hue and cry, बड़ी ही आप ऐसे कह सकते हो बड़ी गुस्से वाली आवाजें आ रही थी। उसके पापा काफी गुस्सा थे। यू एंड क्राई का मतलब होता है ना, जब हमारे घर में काफी झगड़ा चल रहा होता है तो बड़ी आवाजें आ रही होती हैं, कोई चिल्ला रहा होता है, कोई गुस्सा कर रहा होता है, तो बिल्कुल ऐसे ही उस रात उसके पापा, केजिया के पापा भी काफी गुस्से में थे, घर के अंदर ही थे वो और काफी गुस्से में थे। क्यों गुस्से में थे? क्योंकि केजिया के पापा की एक बहुत ही बढ़िया स्पीच थी, और वो स्पीच किस लिए थी? पोर्ट अथॉरिटी के लिए थी। पोर्ट अथॉरिटी का मतलब मैं तुम्हें बता देता हूँ यार, देखो यूएस, जो यूएसए है, जो अमेरिका है ना, वहां पर कम से कम 115 पोर्ट अथॉरिटीज हैं। पोर्ट अथॉरिटी क्या होती है? ये गवर्नमेंट द्वारा चलाई जाने वाली ऐसी संस्थानें हैं जो क्या काम करती हैं, जो वहां के bridges, tunnels, airports, railway stations का देख रेख करती हैं। ठीक है, तो उसके जो पापा, जो केजिया के पापा हैं, वो पोर्ट अथॉरिटी में ही काम करते थे। उन्होंने इसी में एक मीटिंग के लिए अपनी एक स्पीच तैयार करी थी और वही स्पीच गायब हो गई थी। रूम्स वर सर्च्ड, सारे रूम ढूंढे जा रहे थे, सभी नौकरों से प्रश्न पूछा जा रहा था कि क्या तुमने कहीं वो टुकड़ा देखा है, वो कागज का पेपर देखा है जिसमें स्पीच रखा गया था। आखिरकार जब उनको कुछ नहीं मिलता तो जो केजिया की माँ होती है वो केजिया के रूम में आती हैं और कहती हैं, पूछती हैं, एक्चुअली क्या पूछती हैं, कहती हैं कि Kezia, I suppose you didn't see some papers on a table in our room. Kezia की माँ केजिया से पूछती हैं कि केजिया, मुझे लगता है कि शायद तुमने कोई पेपर तो नहीं देखा ना, मेरे रूम में रखा हुआ था टेबल पर, कुछ पेपर रखे हुए थे, क्या तुमने उसे देखा क्या? केजिया तो बड़ी प्यारी सी बच्ची है, वो कह देती है हाँ हाँ देखा मैंने, मैंने उस कागज के टुकड़े को तोड़ दिया, फाड़ दिया और फिर मैंने एक सरप्राइज तैयार किया है अपने पापा के लिए। क्या हुआ मम्मी, उस पेपर को क्यों ढूंढ रही हो तुम? जैसे ही केजिया की माँ सुनती है कि केजिया ने उन पेपर को अपने सरप्राइज के लिए फाड़ दिया, केजिया की माँ चिल्लाती है, व्हाट, सचमुच तुमने फाड़ दिया? Come straight down to the dining room this instant. उसकी माँ जैसे ही जानती है कि केजिया ने उनके फादर की स्पीच को फाड़ दिया है और उसे अपने तकिए के अंदर भर दिया है, उसकी माँ चिल्लाती है केजिया के ऊपर, कहती है क्या तुमने ये क्या किया, सीधा नीचे आओ डाइनिंग रूम में अभी के अभी। अब आगे क्या होता है, केजिया की तो फटी पड़ी हुई है। आगे देखो सिक्स पैराग्राफ में, and she was dragged down to where father was pacing to and fro, hands behind his back. अब केजिया को जबरदस्ती खींच के वहां अपने पापा के पास लाया जाता है, जहां पर उसके पापा हॉल में आगे पीछे कर रहे होते हैं, अपने हाथ को पीछे करके कभी आगे चल रहे होते हैं, कभी पीछे जा रहे होते हैं, कभी आगे चल रहे होते हैं। कभी कोई व्यक्ति बड़ा परेशान होता है तो वो आगे पीछे करता है ना एक ही जगह पर, तो उसके पापा भी काफी परेशान थे, वो अपने हाथ को पीछे कर कर कभी आगे जाते तो कभी पीछे मुड़ते। अब देखो केजिया को जब अपने पापा के सामने लाया गया तो जब केजिया के पापा ने देखा केजिया को तो कहा, वेल क्या हुआ? अब केजिया की माँ उसके पापा को सारी बातें बताती हैं कि ऐसी ऐसी बात है, केजिया ने तकिए के अंदर तुम्हारी स्पीच को फाड़ के भर दिया है। जैसे ही उसके पापा ये सुनते हैं वो रुक जाते हैं, वो जो इधर उधर चल रहे होते हैं वो रुक जाते हैं और केजिया को बड़ा घूर के देखते हैं और केजिया से पूछते हैं, डिड यू डू दैट, सचमुच तुमने ऐसा किया है? केजिया बेचारी डरते डरते कहती है, नहीं पापा मैंने कुछ नहीं किया। केजिया बड़े धीरे से फुसफुसाते हुए कहती है, नहीं पापा मैंने कुछ नहीं किया ऐसा। Mother go up to her room and fetch down the damn thing. अब उसके पापा अब तक बड़े गुस्से हो चुके होते हैं। अब उसके फादर अपनी माँ से, मतलब केजिया के दादी माँ से कहते हैं कि माँ जल्दी इसके रूम में जाओ और वो जो फालतू सी चीज इसने बनाई है उसको तुरंत नीचे ले आओ, और, और क्या करो, see that this child is put to bed this instant, और तुरंत केजिया को ले जाओ अपने रूम में और वहां पर बेड पर इसे बैठने के लिए बोलो, मैं आ रहा हूं। अब केजिया के साथ क्या होने वाला है? क्या उसके फादर केजिया को मारते हैं या कुछ और होता है? जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड, दैट मीन्स कि इस चैप्टर का सेकेंड पार्ट जरूर देखें। आई होप आपको ये स्टोरी पसंद आ रही होगी और आप इस स्टोरी से कहीं ना कहीं अपने आप को भी रिलेट कर पा रहे होंगे कि कभी ना कभी हम लोग भी कुछ ऐसा कर देते हैं जो हम बुरा तो नहीं करना चाहते, लेकिन कभी ना कभी ऐसे अनजाने में हम कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए थी। सो सेकेंड पार्ट जल्दी इस वीडियो का हम अपलोड करेंगे, तब तक बने रहिए हमारे चैनल पर। अदर वीडियोस को देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी साइंस एंड इंग्लिश वीडियोस की लिंक दी हुई है मैंने। जाओ यार फटाफट देखो, पढ़ो लिखो, मौज करो, कुछ ऐसा कर जाओ जिससे दुनिया तुम्हें याद रखे, तुम्हारे जैसा बनना चाहे। स्टे हेल्दी, स्टे सेफ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।